प्यारे बच्चों, नमस्कार। मैं सूर्य प्रकाश ADARSH VIDYA MANDIR MOUNT ABU। आज संस्कृत की ऑनलाइन क्लासेस में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो पिछली वीडियो में हमने पंचम पाठ के अभ्यास और उसके प्रश्न उत्तर जो थे वो सारे पूरे कर लिए हैं। आज हमारा आगे आता है षष्ठ पाठ, यानी कि छठा पाठ। पाठ का नाम क्या है? गृहम शून्यम सुताम विना। सुताम का मतलब बेटी के बिना, शून्यम का मतलब शून्य के समान है, गृहम का मतलब घर, यानी कि हमारा घर बेटी के बिना शून्य के समान है, यानी कि निरर्थक है। इसलिए घर में कन्या का होना आवश्यक है, जरूरी है। तो अभी थोड़ा ये हिंदी लिखा हुआ है नीचे, पाठ का परिचय ये देख लेते हैं। तो यह पाठ कन्याओं की हत्या पर रोक और उनकी शिक्षा सुनिश्चित करने की प्रेरणा हेतु निर्मित है। ये पाठ किसके लिए बना है? कन्याओं की हत्याओं को रोकने के लिए और उनकी हाई लेवल की उच्च शिक्षा के लिए, यानी कि शिक्षा की प्रेरणा देने के लिए यह पाठ बना हुआ है। समाज में लड़के और लड़कियों के बीच भेदभाव को, भेदभाव की भावना रखने वाले आज भी समाज में यत्र तत्र देखी जा सकती है। यानी कि आज के समय में भी लोग क्या है, लड़के और लड़की में भेदभाव करते हैं, जिसे दूर किए जाने की आवश्यकता है। इस पाठ में क्या है, बताया गया है कि आजकल के टाइम में भी लोग लड़के और लड़की में भेदभाव करते हैं, तो इस मानसिकता को दूर करने की आवश्यकता है। संवादात्मक शैली में इस पाठ को सरल संस्कृत में प्रस्तुत किया गया है। इस पाठ को एक संवाद की शैली में, यानी कि वार्तालाप की शैली में, वार्तालाप की तरह हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है। यानी कि इस पाठ में क्या है, कुछ लोग हैं जो आपस में मतलब बातचीत कर रहे हैं और उनकी बातचीत को इस पाठ के अंदर प्रस्तुत किया गया है। तो सबसे पहले ये पाठ शुरू होता है शालिनी। शालिनी से यह पाठ शुरू होता है। शालिनी एक लड़की है, तो वो क्या करती है, ग्रीष्म अवकाशे पितृगृहम आगच्छति। ग्रीष्म अवकाशे यानी कि गर्मियों की छुट्टी में वो पितृगृहम गृहम आगच्छति, यानी कि अपने पिता के घर आती है। इसका मतलब क्या हुआ कि यह लड़की शादीशुदा है, हो सकती है, और ये अपने गर्मियों की छुट्टी में अपने पिता के घर जाती है। या तो ऐसा हो सकता है, या फिर पहले पढ़ने के लिए कहीं और रहती होगी और गर्मियों के छुट्टियों में अपने पिता के घर आई है। तो आगे देखते हैं ये लड़की कहाँ से आई है। सर्वे प्रसन्न मनसा तस्याः स्वागतम कुर्वन्ति। सर्वे का मतलब सभी, प्रसन्न मनसा प्रसन्न मनसा का मतलब प्रसन्न मन से खुश होकर तस्याः स्वागतम कुर्वन्ति, उसका स्वागत कर रहे थे। ठीक है, जब भी हमारे घर में कोई बेटी आती है, कोई बहन आती है, तो सभी लोग उसका स्वागत करते हैं। ससुराल से कोई लड़की आती है ना, तो उसका हम सभी स्वागत करते हैं। परम तस्याः भ्रातृजायाः उदासीना इव दृश्यते, परंतु उसकी भाभी, तस्याः भ्रातृजाया यानी उसकी भाभी, जो लड़की अपने पिता के घर आई थी, उस लड़की की भाभी उदासीना इव दृश्यते, उदास टाइप में दिखाई दे रही थी, यानी कि ऐसे लग रहा था जैसे वो कुछ उदास है। तो शालिनी ने पूछ लिया, भ्रातृजाये, हे भाभी जी, चिंतिता इव प्रति ऐसे आपको कोई टेंशन लग रही है? सर्वम कुशलम खलु, क्या सब कुछ ठीक है? यानी कि जब हमें लगता है कि ये बंदा टेंशन में है तो एक बार हम उससे पूछते हैं कि भाई कैसे है, घर में सभी अच्छे हैं ना, और आपका स्वास्थ्य वगैरह अच्छा है सभी, फिर ये टेंशन किस बात की है? तो ये लड़की शालिनी पूछती है कि हे भाभी, आपको थोड़ी टेंशन दिखाई दे रही है, तो क्या बात है, आप मेरे को बताओ। सर्वम कुशलम अस्ति, सारा कुछ ठीक है ना? तो माला कहती है, माला, ये माला कौन है? ये शालिनी की भाभी है, यानी कि शालिनी ये जो है शालिनी है और ये माला है। तो ये शालिनी है, ये माला है। तो माला शालिनी की भाभी हो गई माला, यानी कि शालिनी के भाई की पत्नी। तो ये माला कहती है, आम शालिनी, हाँ कुशलिनी अहम, मैं ठीक हूँ। माला क्या कहती है कि शालिनी मैं एकदम ठीक हूँ। त्वदर्थम किम आनयानि, यानी कि त्वद अर्थम तुम्हारे लिए, किम आनयानि क्या लाऊं। आप मेरे को बताओ कि आप इतनी दूर से आई हो तो आपके लिए मैं क्या लेके आऊं। शीतल पेयम चायम वा, शीतल पेय मानी कि कोई ठंडी चीज़ लेके आऊँ, कोई पेप्सी वगैरह या फिर कोई जूस या फिर कोई शिकंजी वगैरह लेके आऊँ, या फिर गरम चायम, चायम का मतलब चाय, या फिर कुछ चाय वगैरह लेके आऊँ। तो शालिनी कहती है अधुना तु किमपि न वाञ्छामि, अभी तो मेरे को कुछ भी नहीं चाहिए, पानी पी लिया बस बहुत है, अभी मेरे को और कुछ नहीं चाहिए। रात्रौ सर्वे सह भोजनम करिष्यामि, रात्रौ का मतलब रात को, सर्वै सह सभी के साथ, भोजनम करिष्यामि मैं रात को सभी के साथ भोजन करूंगी। शालिनी ने कहा कि मैं रात को भोजन करूंगी सभी के साथ, अभी मेरे को कुछ नहीं चाहिए।
आगे है, ये यहाँ से आ गया। भोजन काले अपि, भोजन काले का मतलब भोजन के समय में भी मालायाः मनोदशा स्वस्था न प्रतीयते स्म। भोजन के समय में भी माला की मनोदशा यानी कि मेंटल सिचुएशन स्वस्थ माने स्वस्थ न प्रतीयते समय नहीं दिखाई दे रही थी। माला की जो स्थिति है वो स्वस्थ नहीं दिखाई दे रही थी। परम सा मुखेन किमपि नोक्तवती। नोक्तवती का मतलब न जमा उक्तवती बराबर नोक्तवती, परंतु उसने मुखेन का मतलब मुंह से, किम अपि न उक्तवती कुछ भी नहीं कहा, परंतु उसने मुंह से बोलकर कुछ भी नहीं कहा। राकेश, राकेश बोलता है, भगिनी शालिनी दिष्टया त्वं समागता, यानी कि बड़े ही सौभाग्य से तुम आई हो। हे शालिनी, बहुत अच्छी बात है कि तुम आई हो। अद्य मम कार्यालये एका महत्वपूर्णा गोष्ठी सहसैव निश्चिता। आज मेरे जो ऑफिस है, कार्यालय है, वहाँ पर एका महत्वपूर्ण गोष्ठी, एक इम्पोर्टेंट मीटिंग, गोष्ठी का मतलब होता है मीटिंग, बैठक। सहसैव, सहसा जमा एव बराबर सहसैव, निश्चिता का मतलब निश्चित हो गई है। कौन कहता है? राकेश। राकेश शालिनी का भाई है और माला का पति है। तो ये राकेश कहता है कि बहन तुम बहुत अच्छी बात है, तुम सही टाइम पे आई हो एकदम। कल से क्या है, एकदम मेरे कॉलेज, मेरे जो कार्यालय है उसमें कोई मीटिंग आ गई अचानक से, तो मेरे को वहाँ जाना पड़ेगा। अद्य एव मालायाः चिकित्सकया सह मेलनस्य समयः निर्धारितः। आज क्या है, अद्य एव आज ही, मालायाः यानी कि माला का, चिकित्सिकायाः सह, चिकित्सिका का मतलब डॉक्टरनी के साथ, मेलनस्य का मतलब मीटिंग का, समय निर्धारित है, यानी कि आज जो है माला का एक डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट है, यानी कि अपॉइंटमेंट मिलने के लिए समय निर्धारित किया गया था। त्वम मालया सह चिकित्सिकां प्रति गच्छ, तुम ऐसा करो माला के साथ जाओ, कहाँ पे, चिकित्सिकाम डॉक्टरनी के पास जाओ। तस्या परामर्शानुसारं यद विधेयम तद संपादय। और क्या करना है, तस्याः परामर्शा परामर्शानुसारम, उस डॉक्टरनी के परामर्श के अनुसार, जैसी वो डॉक्टरनी सलाह देगी ना उसके अनुसार, यत विधेयम जो भी हो, तत् संपादय, जो भी ठीक लगे ना, जो डॉक्टरनी कहे वो काम आप करके आओ। तो शालिनी ने डॉक्टर वो क्या नाम है, राकेश ने बोला था कि तुम इसको माला को लेकर जाओ हॉस्पिटल में, आज इसका डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट है, तो वहाँ पे डॉक्टर जो भी बोले ना तो वो आप काम करवा लेना और कुछ नहीं करना, आपको इतना ही काम करना है। तो यहाँ पे एक बार आप निशान लगा लो, बाकी पार्ट हम अगली वीडियो में करेंगे। तो ठीक है बच्चों, तब तक के लिए धन्यवाद।